वेल तो hey guys welcome to the my channel Manish Pankaj. तो वेल इस वीडियो में बात करने वाले कि हमें इस साल का money in the bank winner कौन देखने को मिल सकता है। सो, इसको लेकर काफ़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट देखने को मिला तो वेल उस थिंग के ऊपर बात करेंगे। एंड ऑल्सो अलेक्सा ब्लिस के लिए भी काफ़ी अच्छे खासे प्लान्स हो सकते हैं। सो, इस थिंग के ऊपर भी बात करेंगे। एंड ऑल्सो WWE के लाइव इवेंट के बारे में बात करेंगे जो कि हमें Johnson City and also Springfield City में देखने को मिला। सो, उन सारे लाइव इवेंट्स में हमें क्या इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिली। सो, उसके ऊपर बात करेंगे जो कि हमें Roman Reigns versus Drew McIntyre and also Jeff Jarrett का रिटर्न देखने को मिला। सो, उस थिंग के ऊपर ही बात करेंगे एंड ऑल्सो और भी अच्छी खासी अपडेट्स होने वाली है। तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। एंड ऑल्सो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, यहाँ पे तुम्हें लेटेस्ट अपडेट्स और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो वेल चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं। ओके सो फर्स्ट अपडेट की बात करें तो वेल ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है केविन ओवेंस एंड ऑल्सो एक और बंदा जो कि हमें फॉरबिडन डोर ओपन करते हुए दिखाई दे सकता है एंड वो चैलेंज करते हुए दिखाई दे सकता है जो कि केविन ओवेंस को। डरो मत, वो बंदा क्रिस जेरिको नहीं है। क्रिस जेरिको की जगह वो बंदा इंपैक्ट Wrestling से है एंड वो बंदा कोई और नहीं, वो है राइनो। वेल राइनो तो फिलहाल जो कि अभी इंपैक्ट Wrestling के अंदर है एंड ऑल्सो रॉयल रंबल में हमें जो कि इंपैक्ट Wrestling से फॉरबिडन डोर ओपन होते हुए दिखाई दिया था। तो रिसेंट के इंटरव्यू में जो कि हमें राइनो यहाँ पे कहते हुए दिखाई देते हैं, सो उनका कहना था कि अगर फॉरबिडन डोर ओपन होता है तो ऑफकोर्स वो चाहेंगे कि वो केविन ओवेंस को चैलेंज करें एंड केविन ओवेंस के साथ में एक वन इन वन मैच लड़े, यानी कि इंपैक्ट Wrestling से फॉरबिडन डोर ओपन करके वो केविन ओवेंस के साथ में WWE के अंदर मैच लड़ना चाहते हैं। तो ऐसा कुछ थिंग देखने को मिल रहा है जो कि ऑफकोर्स काफ़ी अच्छा खासा आइडिया रहेगा। Let's see, वैसे हमें ये चांसेस तो काफ़ी कम है कि हमें ऐसा कुछ देखने को मिले। वेल अगर देखने को मिलता है तो वो भी इंटरेस्टिंग रहेगा। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो वेल ये है WWE के जॉनसन सिटी के लाइव इवेंट की तरफ से। तो जॉनसन सिटी के लाइव इवेंट में हमें काफ़ी कुछ बढ़िया चीज़ें देखने को मिली। सो जहां पर हमें शो की शुरुआत देखने को मिलती है साशा बैंक्स वर्सेस नटालिया के मैच की तरफ से, जहां पे हमें शैना बेजलर जो कि अटैक करते हुए दिखाई दी जाती है साशा बैंक्स के ऊपर एंड जिसके बाद हमें नो डिस्क्वालिफिकेशन से साशा बैंक्स इस मैच को जीतते हुए दिखाई देती है। एंड इसके बाद हमें नियोमी देखने को मिलती है बचाने के लिए साशा बैंक्स को आती है एंड इसके बाद इसको टैग टीम मैच रख दिया जाता है एंड ये हमें जो कि कुछ मैचों बाद देखने को मिलेगा उसी रात को, उसी लाइव इवेंट हमें देखने को मिलता है। एंड ऑल्सो इसके बाद हमें Shinsuke Nakamura and Rick Boogs versus जो कि लॉस लथारियोस का मैच देखने को मिलता है, जहां पे हमें लॉस लथारियोस के साथ सैमी जेन भी देखने को मिलते हैं। वेल उससे पहले हमें सैमी जेन का सेगमेंट भी देखने को मिलता है जिसमें Shinsuke Nakamura and Rick Boogs जो कि आके इंटरफेयर करते हैं। तो इसके बाद ये हमें मैच देखने को मिलता है टैग टीम मैच, जहां पे हमें Shinsuke Nakamura and Rick Boogs जो कि जीतते हुए दिखाई देते हैं। एंड इसके बाद हमें साशा बैंक्स से नियोमी वर्सेस नटालिया एंड जो कि सेना बेजलर का मैच देखने को मिलता है, जहां पे हमें जो कि Sasha Banks and Naomi of course वो हमें जीतते हुए दिखाई देती हैं, जो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। एंड ऑल्सो हमें सोनिया डेविल का ओपन चैलेंज देखने को मिलता है एंड जिस ओपन चैलेंज को एक्सेप्ट करती हैं जो कि अलिया, एंड यहाँ पे अलिया आके हरा देती है सोनिया डेविल को।
जो कि ऑफकोर्स ये भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग था। वेल इसके बाद हमें देखने को मिलता है स्मैकडाउन टैग टीम चैंपियनशिप के लिए फैटल फोर वे टैग मैच, जो कि हमें देखने को मिलता है the Usos versus the Viking Raiders versus Sheamus and Ridge Holland and इसके बाद Happy Corbin and Madcap Moss के बीच में। तो वेल काफी बढ़िया हमें यहाँ पे फैटल फोर वे मैच देखने को मिला एंड जहाँ पे हमें जीतते हुए दिखाई दिए जाते हैं दी ऊसोज एंड यहाँ पे दी ऊसोज हराते हुए दिखाई दिए जाते हैं the Viking Raiders, Sheamus, Ridge and इसके बाद तो Happy Corbin and Madcap Moss के टीम को। एंड इसके बाद हमें देखने को मिलता है जो कि जॉनसन सिटी के शो का मेन इवेंट एंड ये देखने को मिलता है Roman Reigns versus Drew McIntyre का मैच एंड जहां पे हमें Roman Reigns versus Drew McIntyre का मैच शुरू होता है, जो कि ऑफकोर्स काफी अच्छा खासा मैच हमें यहाँ पे देखने को मिलता है एंड जहां पे हमें जो कि जीतते हुए दिखाई देते हैं Roman Reigns and Roman Reigns यहाँ पे ड्रू मैकिंटायर को हरा देते हैं एक स्पीयर मार के। एंड ऑल्सो इसके बाद चलते हैं हम लोग नेक्स्ट लाइव इवेंट की तरफ, जो कि हमें जो हमें उसी रात देखने को मिलता है, यानी कि आज सुबह देखने को मिलता है। एंड ऑल्सो वो लाइव इवेंट जो कि हमें जॉनसन सिटी में देखने को मिल रहा था, जो कि स्मैकडाउन का लाइव इवेंट था एंड ये हमें देखने को मिलता है मंडे नाइट रॉ का लाइव इवेंट, जो कि हमें देखने को मिलता है स्प्रिंगफील्ड में, जो कि स्प्रिंगफील्ड का इवेंट देखने को मिलता है स्प्रिंगफील्ड सिटी में। तो वेल वहां पे हमें देखने को मिलता है पहले शो की शुरुआत होती है Liv Morgan versus Doudrop के मैच से, जहां पर हमें जो कि लिव मॉर्गन डुओ ड्रॉप को हराते हुए दिखाई दी जाती है, जो कि ऑफकोर्स काफी अच्छा खासा मैच हमें ये देखने को मिला रहेगा। एंड ऑल्सो इसके बाद हमें देखने को मिलता है Seth Rollins and Kevin Owens versus the Street Profits and also Alpha Academy भी देखने को मिलती है। तो ये triple threat tag team match देखने को मिलता है एंड जहां पे हमें Seth Rollins and Kevin Owens जीतते हुए दिखाई दे जाते हैं एंड वो हराते हुए दिखाई दे जाते हैं the Street Profits and also Alpha Academy को, जो कि ऑफकोर्स ये भी काफी अच्छा खासा मैच था। एंड इसके बाद हमें द मिज का मिज टीवी देखने को मिलता है एंड मिज टीवी में हमें स्पेशल गेस्ट देखने को मिलते हैं Jeff Jarrett. Yes, Jeff Jarrett देखने को मिलते हैं, J E double F J A double R E double T, yes Jeff Jarrett देखने को मिलते हैं द मिज के सामने Jeff Jarrett and of course काफी अच्छा खासा सेगमेंट हमें यहाँ पे देखने को मिला। इसको डब्ल्यू ने अपने सोशल मीडिया पे भी डाला हुआ है। So the Miz and Jeff Jarrett के सेगमेंट को इंटरप्ट करने आते हैं डोमिनिक मिस्टीरियो एंड जहां पे हमें the Miz versus Dominik Mysterio का मैच देखने को मिलता है एंड जहां पे हमें द मिज डोमिनिक मिस्टीरियो को हराते हुए दिखाई जाते हैं। सो ऑफकोर्स ये भी काफी ज्यादा अच्छा देखने को मिला। एंड इसके बाद हमें देखने को मिलता है Finn Balor versus Damian Priest का मैच, जो कि हमें नो डिस्क्वालिफिकेशन से एंड होते हुए दिखाई देता है एंड जहां पे हमें फिन बैलर जो कि मतलब हारते हुए नहीं दिखाई देते, जीतते हुए दिखाई जाते हैं, लेकिन जो डेमियन प्रीस्ट है वो हमें हारते हुए दिखाई जाते हैं क्योंकि वो डिस्क्वालीफाई कर देते हैं मैच को। एंड ऑल्सो इसके बाद हमें देखने को मिलता है ओमस वर्सेस आर ट्रूथ का मैच, जहां पे हमें ओमस इस मैच को इजीली जीतते हुए दिखाई जाते हैं। एंड इसके बाद हमें देखने को मिलता है AJ Styles versus Austin Theory का मैच एंड जहां पे हमें एजे स्टाइल्स ऑस्टिन थियरी को हराते हुए दिखाई जाते हैं। एंड इसके बाद हमें देखने को मिलता है बैकी एंड रिया रिप्ली का मैच, जहां पे हमें बैकी लिंच जीतते हुए दिखाई देती है एंड वो रिया रिप्ली को हरा देती है, जो कि ये हमें शो का मेन इवेंट देखने को मिलता है। एंड ऑफकोर्स काफी अच्छा खासा यहाँ का भी लाइव इवेंट देखने को मिला, जहां पर हमें एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग फोटो भी देखने को मिलता है, जहां पे तुम देख सकते हो एजे स्टाइल्स एंड इसके बाद तो Jeff Jarrett जो कि ओल्ड टीएनए गाय हैं वो हमें देखने को मिलते हैं एक साथ फोटो में, जो कि ऑफकोर्स काफी इंटरेस्टिंग देखने को मिलता है। एंड इसके बाद अब बात कर लेते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की। तो वेल ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है Money in the bank 2022 की तरफ से। तो जैसा कि तुम लोग को बता दूं कि इस बार का जो हमें मनी इन द बैंक देखने को मिलेगा, ऑफ कोर्स मैं जानता हूं ये हमें जुलाई में देखने को मिलेगा, लेकिन मैं अभी बात कर रहा हूं। लेकिन यहाँ पे जो ऑड्स देखने को मिले हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग देखने को मिले हैं एंड ऑल्सो एक्सपेक्टेड है कि हमें कोई SHOCKER विनर देखने को मिल सकता है एंड वो विनर देखने को मिल सकता है Bobby Lashley. And of course Bobby Lashley जो कि हमें इस साल का मनी इन द बैंक जीतते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वैसे अगर यहाँ पे मैं बैटिंग ऑड्स की बात कर लूँ तो भाई मुझे बैटिंग ऑड्स जो देखने को मिल रहे हैं उसमें टॉप पे देखने को मिल रहे हैं Austin Theory, yes of course Austin Theory number one पे है एंड नंबर थ्री पे हमें यहाँ पे बॉबी लैशली देखने को मिल रहे हैं। इससे पहले जो बैटिंग ऑड्स मैंने चेक किया था वहाँ पे बॉबी लैशली नहीं थे, लेकिन बॉबी लैशली यहाँ पे नंबर थर्ड पे आ चुके हैं। वेल नंबर थर्ड पे आने के बाद तो एक्सपेक्टेड ये किया जा रहा है कि जो इस साल का मनी इन द बैंक है वो हमें बॉबी लैशली ही जीतते हुए दिखाई दे जाएं। एंड ऑफकोर्स जैसा उन्होंने टाइटल हारा था जो कि बिना मैच लड़े अपनी टाइटल हार गए थे, तो ऐसे में अगर वो मनी इन द बैंक जीतते हैं तो जो कि काफ़ी परफेक्ट सेंस बनाएगा एंड ऑल्सो कैश इन भी करते हुए दिखाई दे सकते हैं उसी रात में, अगर ऐसा कुछ थिंग देखने को मिला तो, जो कि ऑफकोर्स काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। वैसे नंबर वन पे ऑस्टिन थियरी देखने को मिल रहे हैं, अगर विंस मैकमैन चाहे तो इनको भी बनाते हुए दिखाई दे सकते हैं, लेकिन इनके चांसेस काफ़ी कम है अगर बॉबी लैशली हमें देखने को मिल गए। लेट्स सी वैसे हमें मनी इन द बैंक में देखने को क्या मिलता है। एंड ऑल्सो बात कर ले women's money in the bank की, तो भाई women's money in the bank में हमें अलेक्सा ब्लिस बैटिंग ऑड्स में नंबर वन पे देखने को मिल रही है। जैसा कि तुम देख सकते हो अलेक्सा ब्लिस यहाँ पे हमें नंबर वन पे देखने को मिल रही है। एंड ऑल्सो WrestleMania में हमें इनके लिए कोई प्लान्स नहीं देखने को मिल रहा, लेकिन फिर भी बैटिंग ऑड्स में हमें यहाँ पे अलेक्सा ब्लिस नंबर वन पे देखने को मिल रही है। तो काफ़ी अच्छे खासे हाईली चांसेस हैं कि अलेक्सा ब्लिस की जो बुकिंग है वो हमें आगे चल के काफ़ी बढ़िया देखने को मिल सकती है एंड जहाँ पे हमें Alexa Bliss money in the bank winner देखने को मिल सकती है एंड हो सकता है कि उसके बाद हमें वो चैंपियन बनते हुए भी दिखाई दे जाए, जो कि काफ़ी अच्छी खासी बात रहेगी। वैसे आप लोगों का क्या ओपिनियन है इन सारी थिंग्स के ऊपर वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। वेल वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। And also Instagram and Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वेल वहां पे जाके जरूर फॉलो भी कर सकते हो। एंड जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, यहाँ पे तुम्हें लेटेस्ट अपडेट्स और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वेल सो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन।
हर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।